बीए, बीकॉम, बीएस्सी, एमे, एमकॉम करें विश्व की सबसे बड़ी युनिवर्सिटी एकनो से, सॉल्ट असाइन्मेंट्स और गाइडबुक्स प्राप्त करें, संपर करें महाकाल कम्प्यूटर्स, डीए वी पीजी कॉलेज के पास पंच मदीरा मोर से दाहिने, सीव सरदर्द, मिर्गी, नशा, भूलने की बिमारी, अत्यदिक, गुस्सा आना, घबरहाट एवं नस की समस्याओं से अगर आप भी है परशान तो मिलिये शहर के मशूर साइकार्टिस डॉक्टर पंकच कुमार गुप्ता से, हमारा पता है डॉक्टर स्रामा जी चौदी से सौ कदम पूरब, डाक्टर स्कॉलनी वहडिया रोट सीवान, संपर्क नंबर 85399-4951 पूरब, ड्यूटी से लोट कर बैडमिंटन खेल रहे थे, इस दोरान वे अचानक गिर गए, इस दोरान उनके साथ ही उन्हें इलाज के लिए अस्पताल ले गए, जहां चिकितसक द्वारा मृत गोशित कर दिया गया, उनके साथ ही उन्हें घटना की सूचना, उनके स्व जनों के रोने से माहुल गमकीन हो गया, वही बलिदानी के अंतिम दर्शन के लिए लोगों की भीड़ उमर पड़ी, इस दोरान गाउं की इवग भारत माता की जोए, वंदे मातरम राकेश कुमार अमर रहे के नारी लगा रहे थे, इस दोरान मुज़फर पुर से अधिका पहुंची जहां गार आफ ओनर के साथ उनकी अंतिम विदाई दी गई, पुद्र रिशब ने सरयू नदी तड़ पर अपने पिता को मुखाग ने दी, इस मौके पर काफी संख्या में लोगों पस्ते थे, बताया जाता है कि वलिदाने के पिता इंडियन नेवी के सीवा न परमियार अचानक गिर पड़े, साथ खेल रहे थे था, केम्प के अन्य जवानों ने उन्हें तुरंत अस्पताल पहुंचा है, लेकिन कुछ देर में चिकेट सकोलों ने मृत गोशित कर दिया, राकेश की दो संतान है, इसमें नौ वर्षिय पुत्र अंशिका कुमारी थे याने लोगों उन्हें उनके ताबूत पर माले आरपन का रिश्रधान जली दी, न्यूस इंडिया तक से परवेज अक्तर की रिपोट, तमाम है तो पूर्ण कब्रों के लिए देखते रहेंगे न्यूस इंडिया तक, अब आपकी सहर सिवान में सप्तर जंग हस्पिटल डेली के मसहूर सर्जन डॉक्टर एमडी मुजमिन, जेनरल एंड लेप्रोस्कॉपिक सर्जन, एमबीबियस, डियनबी, जेनरल सर्जरी डेली, लखी चंध हस्पिटल में अपनी सेवाय दे रहे हैं, लखी चंध हस्पि